महिला ससत्तिकरण एम बाल विकास विबाग दोरा गरुली हिंसा और बाल सोसन के प्रती महिलाओं वे अन्य लोगों को जागरू करने के लिए हिंसा के अंधियारे से आसा के उज्यारे तक विशेप जिलास्तर पर कारेकरमों का आईजन किया जा रहा है जिसके चलते इंस्पा प्रकत की जहां बतोर मुक्य अतिती ब्लोग प्रमुक जस्विंदर सिंग बिट्टू ने भी अपनी एहम बावगीदारी निभाई साथ ही उन्होंने विबागों वे इंस्पाइरेशन पियारे निमेट्स के इस परियास की शराहन की नवबरसमाचार विकास नगर से इमोशनल भी होता है युमेनिटी हमारे अंदर है एक केस सुना थोड़ा से इमोशनल भाव आ गए तो समझ में याद हो था कैसे महिलाओं को बाहर निकालें या कैसे वह हम तक पहुंचें हिंसाएं शुरू हुई प्रोटेक्शन हमें 2005 से मिला उससे पहले भी तो हिंसाएं होती थी तो वह प्रोविजन हमारा क्या क्या थी या उसके कोई भी नातेदार उस महिला के साथ किसी भी परकार की कुरूड़ता करते हैं तो वह इसमें डॉमेस्टिक वाइलेंस में आता है क्रूड़ता का मतलब क्या होता है क्रूड़ता क्या होती है कि किसी भी महिलाओं क ताने माने देना या इस परकार से परिशान करना कि दहेजनी लाई है या उसके रिलेटिव को इतना परिशान करना कि कोई समान संपत्ती देने के लिए मजबूर करें या वो महिलाएं इतनी परिशान जाती है कि वो आत्महत्या करने लगती है या अपने स्वास्ते को हानी प कर दी गई है घर में रहने से लेके बद्ची की कँ स्टरबी से लेके हर चीज का राइट के फ़ीजी की लाज did यह दिया गया है चासी के लुए पुण्स के लिए नहीं है यह सिर्फ महिनाम को ही अर्ट करता एक श्राइब अधिया है सपोज हस्बेंट घर आया शाम को आया चाय चाय पानि आप लेके गए वह गुस्षे में है फैक के मार जी उसने क्या हो गई यह शायरी खिंसा हो गई थपड ना पीट देना लाक मार देना थक्का मार देना लेकिन हम इन सब चीजह को इंग्णॉर क इंसा के अंधेरे से आशा की हुजारे तक कारेकरम जगे जगे आयुजित किया जा रहा है ये हमारे डीपियो अखिलेश मिश्र जी की पहले है जिसकी मैं बहुत सदाना करती हूँ और इस प्रोग्राम में महिलाएं उनका खास जो प्रियास है कि महिलाओं जो महिलाएं घरेल कर रहे हैं इंस्पिरेशन पिया और इवेंट्स को इसकी जिम्मेदारी मिली है और घरेलू हिंसा संबंधी जानकारी देने के लिए हमारे साथ एड़ोकेट काउसलर वन स्टॉप सेंटर से पूरी टीम आई हुए तो कहा का कारिकर मतल रहा है और क्या कुछ रहेगा आगे क आगे कम में सबसे ज्यादा है कि इसके असाम पिछलब से एला मीधने को आवेद फिर्दोश कुछ आई हो कि मैं एडवोकेट फिरदोश हूं महिला से सक्तिकरन बाल विकास विभाग से हूं और हमारे डीपयो सर्ण ने ये प्रोग्राम रखा है घरेलू हिंसा पर महिलाओं के साथ आए दिन घरेलू हिंसा हो रही हमारे देश में कम से कम 70% महिलाएं घरेलू हिंसा सहती हैं जीने पत हुआ के संपति में बेटियां को ठीए नहीं होता लेकिन अब उन्हें पूर्वोजों की संपती में अब handling जीने अलनेरी चुक है और हिंसायों कि ऊंंदो हम्हिं के बार यहां कि अगर कि अगर कि बनुच्च को कि और जलत टरीके करती हैं तो वो भी एक क्राइम होता है और इसी चीजों को लेके आज हमने किये वर्क्शॉप रहे हैं कि उसको किस पर रोका जागरुक नहीं होंगी खुद अपने अपर डिपैंड नहीं होंगी तब तक महिलाओं को जागरुक नहीं किया सकता महिलाओं को इसके लिए क्या है घर से बाहर निकलना बहुत जरूरी ह बहुत जरूरी है चीजों को खुद करना जरूरी है जब तक उटी hazırति सब चीजों को नहीं करेंगे तब तक महिलाओं के निकलना बहुत होरी है लोगों को सिंद्म कर सकती है कि हमारी ठीप हमारे वन-स्टॉप सेंटर है हमारी पूरी टीम में अटाइक पूली विवस्ता भी है हम कॉंस्री मेरी यह धिता है और कंशू कोई मामल लाता है तो कोड में भी हम इस चीज की सुपी सुएध यह